हलो दोस्तों कैसो आप सपाई होप आप सब अच्छे होंगे देख सकते हैं LG का VRFR Multi V4 का इसको हम लोग पंडाउन कर चुके हैं देख सकते हैं पंडाउन किये हैं पंडाउन का वीडियो एक बना के अल्रेड हम लोग डाल दिये हैं इसको इसमें आज हम लोग क्या करने वाले ह इसमें हम लोग ड़क्टेवाल इसी का 2 unit का expansion wall tube assembly जो है वो खराब हो चुगा उसको चेंज करने वाले हैं और दिखाते हैं कैसे चेंज करते हैं और क्या चेंज करना पड़ता एक्स्वेंसन वाल के साथ क्या क्या चेंज करना पड़ता है इंडाउन इसमें देख सकते हैं इ पेसंबले का है, इन्डो रहने कीट compr रहे हैं इस्सामने का इसमेंट वख सामने कीट, ठीक्छल की लिए में कीट है प्रेज़िंग करकीद निकाला लेंग और जो अपना डिस्चार्ज लाइन उसको फ्रेज़ दिया हुआ ईसमें फ्रेजर से खोल लेंगे सबसे पहले ही हमढ़ने के लिए पंप निकाला लेंगे पूरी वायरिグ निकाला लेंगे देख सकते हैं पूरा अच्छे से निकाल लिए सोलनेट वोल, एक्सपेंशन वोल का, पूरा सेंसर का, अच्छे से देख सकते हैं, मसीन पंडावन है, फ्लेरिंग कोल लिए है, जो नया वी ट्यू असम्बली है, उसमें डारेट ब्रीजिंग है, मसीन के साथ का, इसके लिए फ्लेरिंग दि यह देख सकते हैं, यह अपना न्यू है, यह देखेगा, यह न्यू है, इसको हम लोग यहां से कट करेंगे, इसको डारेट ब्रीजिंग कर देंगे, अपना डिस्चार्ज लाइन में, और यहां से ब्रीजिंग निकालेंगे, यहां से निकालेंगे, और अलग कर देंगे, देखिएका देखिएगा झाएंगे कीट से निकाल देगे जाते पुरने वालेंगे सोड़ी में ब्रीजिंग कर देगे दोनों डक्टेबल में प्रोब्लम है पहले हम लोग फाइनल करेंगे देख सकते हैं इसको ब्रीजिंग से निकाल लिए देखी यहां से निकाल लिए डिस्टिबूटर इसमें अल्रीडी लगा हुआ है सिर्फ इसमें लोग अभी ब्रीजिंग कर देंगे असक्शन लाइन का पॉरा किट के साथ गाईग सकते हैं पुराने वाले निकाले थे जिसमें फ्लर का भी से निकालने के बाद अभी वाले इसमें फ्लेरिंग जो नया हाए हुआ उसमें फ्लेरिंग नहीं है उसको हम लोग डारेट जॉइन मार देंगे लीक अच्छे से टेस्ट कर लेंगे नाइट्रोजन को होल्ड रखेंगे 24 गंटे के लिए नेक्ट दे आके हम लोग इसको फिर प्रेफर बरावर रात हम लोग इसको गैस चार्च करेंगे वैकूम करेंगे वैकूम करने के बाद 600-700-500 माइक्रोन तक लाएंगे इसके बाद हम लोग गैस चार्च कर देंगे वाल खोलेंगे पहले एडिशनल जो पाइप में है और डाल पूराना वाला है इसमें देखिए यहां पर फ्लेरिंग नहीं दिया हुआ है इसको इम लोग डारेट जॉइंट मानने वाले हैं उनियन लगा हुआ वह नहीं है फ्लेरिंग नहीं दिया हुआ है पुरा जोले टैनल को सब्सक्राइब और यहां पर बिर्जिंग कर देए, इसको भी डरेट बिर्जिंग कर दिये हैं, खेल अपर कॉपलिंग लगा हुआ है, इसमें और बिर्जिंग मार देगे इसको भी इहां से कट करके, अच्छे से यह यह process पंडाउन का already video बना के रखा हुआ है VRV का VRF का सबका already पंडाउन गैसे करते हैं Daikin का LG का सबका बना के रखा हुआ है gas charging कैसे करते हैं वीडियो को जज़ादा ज़ादा like से र सब्सक्राइब करिएगा ताकि आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचे ओके गाइस और कुछ भी नहीं करना पड़ता ज्यादा इसमें कुछ भी नहीं है सिदा ट्यूब लाने का और पंडाउन करने का और बिरिजिंग कर देने का फेस्वल नेट बॉल और एक्सपेंशन बॉल चेक करने का क्योंकि LG में लेक्टॉप लगाना पड़ता है रेडिंग के लिए कितना एक्सपेंशन बॉल ओपन हो रहा है कितना क्या हो रहा है क्या रेडिंग या और सब चेक करना पड़ता है भी ब्रीजिंग कर दिये नायटोजन को होल रखीँंगे फिनेश डेम लोग वैकूम करके ग्यस चार्च करतेंगे को सउर्विस भी करेंगे को पूरा अच्छे से अंदर बाहर क्लीन कर दिंगे पूरा यह देखिए डिस्टिबुटर हम लोग निकाल दिये थे नयवाले का यह देखिए अहां से क्युंकि उसको जल्दी प्रॉब्लम नहीं आता इसकी लिए इसको निकाल दिये हैं पुरान वाला ही अच्छा है फ्लस व्लस करके अच्छ से लगा दिंगे यह देख सकते हैं पूरा लगा होगा कि वैकूम पे डाल आ है क्योंकि वैकूम मोड में पूरा इक्सफेंशन ओल्ल इंडॉर का उन हो जाए अभी देखे पंडाउं नहीं है इसको वैकूम बीस लिए डाले हैं चेक कर लेंगे कि ए पर दालने से क्या होता है सारे इंडोर आउटडोर के सब एक्सवेंशन वल ओन हो जाते हैं तो हम लोग उसको फिर प्रेफर डाल के उसको अच्छे से देख लेंगे बराबर पास हो रहा है कि नहीं नायटोजन इसके बाद होल्ड करेंगे लिक टेस्टिंग करेंगे अभी द क्योंकि ज्यादा पंडाउन के ज्यादा हम लोग प्रेफर में डालते कभी लीक रहा अंदर चला गया तो फिर वह प्रॉब्यम आएगा इसके लिए तोड़ा डाल की टेस्टिंग कर लेने का यह देखिएगा यह 14HP का सिस्टम है लिकेज है नहीं पूरा वायरिंग पूर 24 गंडे ना टोजन होल्ड रखेंगे इसके बाद नेक्स्ट जे हम लोग इसमें गैस चार्च करेंगे वाल को ओपन करेंगे डिशनल पाइप में गैस डालेंगे फर वन जीरो इसके बाद हम लोग मसीन को करेंगे ओन 600-500 माइक्रोन तक वेकूम करके इसके बाद गैस चार्च करेंगे देख सकते हैं इनलेट आउट लेट पूरा सेंसर सब लगा दिया अच्छे से ओके गाईस आई होप आभी को वीडियो बहुत पसंद आएगा डेक्टेवल एसी का जो एक्पेंशन वाल चेंज करते हैं यह प्रोसेस रहता है वेकूम हम लोग लाए है अभी हम लोग आके चेक किए बराबर है नाइटोजन यह देखिए 200 डालेते 200 पूरा है इसको हम लो अंदर का जो भी इंडोर है पूरा पैक अप कर लेंगे अच्छे से तब तक में वैकूम आ जाएगा तीन-चार घंटे में वैकूम आ जाएगा क्यूंकि आउटडोर तो पंडाउन है सिर्फ यह देख सकते हैं अभी हम लोग का पंडाउन आ चुका है बहुत टाइम बाद तीन-चार घंटे चले हैं पंड चला है भी देख सकते हैं वाल बंद है 600 पे अब हम लोग इसको गैस खोल देंगे अपंड गरम हो गया पूरा 670 क्योंकि एक बाद नया रहता है तो हम लोग 400 तो माईक्रोन ला देते हैं 300-400 एक बाद गैस जो सिस्टम है पुराना सिस्टम इसके लिए 700-800-600 पे हम लोग गैस चार्च कर देते हैं क्योंकि ओएल और गैस दोड़ा रहता है तो बहुत टाइम लगाता है वैकुमाने में इसके लिए 600-700-800 पे गैस चार्च कर देते हैं नया सिस्टम रहता है 400-500 तक हम लोग नाइक्रोन लाते हैं ओके गैस वीडियो पसंदा है तो लाइक से सब्सक्राइब जरूर करिएगा ताकि आने वाली वीडियो अब तक सबसे पहले पहुंचती रहे अभी देख सकते हैं बाटले को हम लोग उल्टा करें 410 बाटला है अब इसको हम लोग नब्स करके अच्छे से तो चार्जिंग लाइन रहता है इसका गैस डाल देंगे पाइप में वाल खोलेंगे इसके बाद वाल खोलेंगे यह देखे सो प्रेफर डाल दिये अभी हम ल वाल खोलेंगे अब इसके बाद नहीं दालेंगे वाल खोलेंगे वाल खोलने के बाद यह देखेंगा वाल खोल रहे हैं दोनों सक्समाइं डिशाज रहें वाल खोल के यहम से भी ओन करेंगे ओन करने के बाद इसको मसिंग को ओन करेंगे और रेडिंग देखेंगे अपना लिप्टाप पे जो लगता है लिप्टाप पे देखेंगे कितना एक्स्पेंसनवल हो रहा है कितना गैस है क्या है स्टेटस है कूलिंग है सिंसर का रेडिंग क्या है पुरा हम लोग सब चेक कर लेंगे ओकी गाइस वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा लाइक से और सब्सक्राइब जरूर करिएगा ताकि आने वाली वीडियो अब तक पहुंचती रहे अभी थोड़ा लोंग वीडियो मेरा नहीं बन पा रहा था अभी लोंग वीडियो बनेगा वी आरफ के उपर ज़्यादा बनेगा और डक्टेवल एसी थ्रेफेस का सिस्टम और वी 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 आरफ हर ब्रैंड के अभी वीडियो आना स्टार्ट हो जाएंगे चैनल पे जो चैनल पे नए हैं को लाइक से त्सब्सकृाइब जरू करिएगा और सिस्टम मेरा चालू हो चुका है रिसेट कर दिये हैं सी भी वी आरफ करती हैं ब्रैंड भी उसको चालू करते हैं रिसेट होने की Sel Miche तो मेरा तिन से चार मीनेट बाट तक चालू होता है सिस्टम अब यह देखिए पूरा उपन कर दिये मसिंग को भी चालू करेंगे जालू करने के बाद क्या इस्टेटर से देखते है ओके गाइस देख सकते 14HP का सिस्टम है 14HP आ चुका है भी रिसेट हो रहा है पूरा रेडिंग दिखाने के बाद ब्लैंक हो जाएगा डिस्टे डिस्टे ब्लैंक होने के बाद पूरा अब्लोर का फैन भी चालू हो चुका है यह देखिए यह यह प्रोसेस वीडियो पसंद आये तो लाइक सेर। ससक्राइब जरूर करिएगा ताकि आने वाली वीडियो आब तक पहुंचती रहे ओके गाईस मसीन चल रहा है यह होता है डक्टेबल आउटओर का एक्सपेंशन वोल का चेंजिंग